नमस्कार यूटूब वियर्स स्वागत है सिंगोधिया मार्बल इंडिसीज के यूटूब चैनल पर आज का अपना वीडियो बहुत यूनिक और बहुत स्पेशल होने वाला है तो वीडियो का एंड तक जरूर देखेगा कि अलो एव्रिवन संदीप सिंगोधिया ओनर आफ सिंगोधिया मार्बल इंडिसीज इन माइन्स आज टोटल तीन लॉट के पर मैं वीडियो बना रहा हूं और यह चकडूंगरी कॉलिटी है मगराने की जो सबसे यादा बिकने वाली कॉलिटी है यह देखें आप वाइटनेस देखें इन में और यह चकडूंगरी में भी जो एवरेस्ट जिसे बोलता है जो पीक जिसे बोलता है वह अली कॉलिटी है यह चकडूंगरी वैसे 120 रुपर से चालो हो जाती है उनके रेट 600-600 तक जाती है जो सबसे टॉप कॉलिटी होती है यह उनमें से एक है कि तीनों लॉट में आपको सिमिलेरिटी दिख जाएगी पहले आप यह देखे तीनों लॉट में होरिजोंटल लाइंग और वाइट बेज देखे आप सिमिलर है कहीं कोई डिफरेंस नहीं है अब मैं आपको इनकी फिटनेस दिखायाता हूं साइड से यह देखे लाइनिंग आप देख रहा है लाइन्टो लाइन्ट मैच होती भी पूरे स्क्वेर शेप्ड है मैजर्मेंट लैस करने की भी ज़रूत नहीं इसमें आप यह देखे बहतरीन से बहतरीन कॉलिटी जो होती है वो है यह कहीं पर भी लाइन पर ब्रेक नहीं नजर आएगा आपको यह देखे और बिल्कुल स्क्वेर शेप्ड है बड़े-बड़े लॉट है कि में इनको वाटर अपलाए करके भी दिखाऊंगा आपको जिससे आपको और अच्छा एडिया हो जाएगा कि सबसे पहले मैं साइस बतायाता हूं इन दोनों की सिमलर है यह तीन बाई साढ़ी छे तीन बाई साढ़ी छे दोनों में 1100-1100 स्क्वेर फीट है कि यह साड़े-तीन बाई पॉने आठ यह मैं मेजरमेंट से बता रहा हूं सौरी फ्रेश मेजरमेंट से बता रहा हूं यहां यह यहां तक रहा और यह 7.11 वह आरा लेकिन अपना पॉने आठ यह जाएगा 7.9 तो यह डिया आपको इतना में जुए मिलेगा यह यह एक से डे परसंट का benefit होता है यह एक्स्ट्र मार मिलता हो ने यह मकराने की जो नाप होता है यह इसकी बहुत ही बढ़िया advantage है यह बहार आपको नहीं मिलेगा बहार आपको इंच measurement से मिलता है जितना है उतने को तना दिना पड़ेगा यह यह साड़ी 6 जो मैं आपको बता रहूं इसमें इसमें इतना मार्जिन छोड़के मैं बता रहूं है साड़ी 6 से बढ़ा और बाहर अगर आप लेंगे तो वह यह भी काउंट करेंगे इंच measurement करेंगे तो मकराने में ऐसे नहीं चलता है तीन-छे नौका चलता है हम आपको इस पर वाटर अपलाई करके दिखायाता हूं जि यह देखिए कहीं कोई च्छेंज नहीं आ रहा है समय का पॉलिश ओने के बाद कितने जबर्दस पॉलिश आएगी समय यह मैं आपको बताया था उसमें जो क्रिस्टल का होता है सबसे बढ़िए इसमें चब डूंगरीं के अंदर चक डूंगरी का जो क्रिस्टल आता है सब सब्सक्राइब बेस्ट होता इसमें बारी क्रिस्टल जिसे बोलते हैं और वाइटनेस की कमी है नहीं होर्जॉंटल लाइन आप लाइन टू लाइन मैच करके देख सकते हैं कि सिमिलर ब्लॉक सिमिलर माइन तो ऐसी यूनिक कॉलिटी आपको कहीं मिलेगी नहीं यहां पर भी आप उसे लगाएंगे वहां पर वजन बढ़ जाएगा उसका रिच्छनस बढ़ जाएगी कि बहुत ही यूनिक कॉलिटी है मकराने की है और मैं हर बार आपको स्टेंडर्ड कॉलिटी दिखाता हूं अब मेरे पिछले वाले वीडियो मैंने आपको कहीं दिखाया थे यह देखिए अभी अलबेटा का जो बना रहा हूं वहीं वाप पर है यह सब पर बनाना है मेरेको हर बार दिखाता हूं मैं आपको अभी तक दस वीडियो बना चुका हूं मैं अलबेटा के पर अभी और भी बनाने है लेकिन यह कॉलिटी मैं सोचा आपको पहले दिखा हूं फॉर चींज जो सबसे स्टेंडर्ड कॉलिटी है चक डूंगरी की आप इसको मास्टर बैडरूम में अपने हॉल के इंदर जहां पर लोग ज़्यादा आता है यानि घर के आप में हॉल के इंदर आप इसे लगा सकते हैं और इसमें कोई फर्क नहीं आएगा कहीं पर जहां पर ज़्यादा लोगों का फुट फॉल हो वहां पर भी कोई दिक् इंक्रीज होती रहती है और जवान होता रहता है जैसे दूसरे माल के अंदर बहुत दिक्कत रहती है फुट फॉट फॉल का बहुत रहता है अगर वह बाहर एक्स्टीरियन में नहीं लगा सकते हैं इंटिरियर ही लगाना पड़ता हुने कहीं वालों में इसमें ऐसा कोई आप कहीं पर भी लगाई है से आप बाथ्रूम में आपको बाथ्रूम में लगाना मास्टर बैड्रूम आपको हॉल हो गया कहीं पर भी लगा सकते हैं इस वाले को बहुत ही यूनीक कॉलिटी है और मेरी सब भी वियर से रिक्वेस्ट भी है प्लीज चैनल को कीजिए कि मेरे आने वाली वीडियो और भी अच्छी कॉलिटी पर होने वाल है और मैं ऐसे ही आपको यूनीक और स्टेंडर्ड कॉलिटी दिखाता रहूँगा मकराने की और यह वीडियो कैसे लगा आप कमेंट सेक्षिन हैं बता सकते हैं और जिनको चकडूंगरी पसंद की आप उन्हें फावर्ड कर सकते हैं सी यू नेक्स वीडियो थैंक यू